Hello students, welcome back to my YouTube channel Physics Club by Shakti sir. So आज हम MECHANICAL ENERGY Conservation की कुछ और प्रॉब्लम्स देखेंगे। लास्ट लेक्चर में भी मैंने आपको MECHANICAL ENERGY Conservation पे कॉन्सेप्ट और numerical प्रॉब्लम्स आपके सामने रखी थी। आज भी आ, कुछ और आ, तीन चार एग्जांपल्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मुझे लगा कि ये भी इम्पॉर्टेंट हैं तो आपसे डिस्कस कर ली जाएँ। चलिए स्टार्ट करते हैं numerical फर्स्ट से। Numerical फर्स्ट क्या कहता है कि हमारे पास एक ये जो है ये एक सेमी सर्कुलर सिलेंडर शेप है, ठीक है, और ये स्मूथ है। उसके ऊपर एक स्ट्रिंग रखी गई है या कॉर्ड रखी गई है और उसके दोनों एंड्स पे मासेस हैं एम वन और एम टू। कहता है कि जैसे ही मासेस को रिलीज़ किया जाएगा एम वन नीचे की तरफ आएगा, स्मूथ सिलेंडर है, सेमी सिलेंडर, तो एम वन नीचे की तरफ आएगा। तो आपको बताना है कि इसका कितना स्पीड होगा, है ना, कि किसी एक थीटा एंगल पे इसके पास कितना स्पीड होगा। कि एम टू देखो थीटा से राइज कर जाएगा तो एम वन डाउनवर्ड डायरेक्शन में आएगा, तो एम वन के पास कितना स्पीड होगा। इसका मतलब ये होगा कि ये वाली सिचुएशन को हमने बताना है कि ये थीटा से राइज कर गया तो एम वन जो था वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में कुछ एच हाइट से आ गया। तो चलिए देखो numerical सिचुएशन क्या कहती है। यहाँ पर हुआ क्या है कि एम टू तो अपवर्ड डायरेक्शन में गया है, तो मैं मान लेता हूँ ये मेरे पास रेफरेंस लेवल है, ठीक है, रेफरेंस लेवल है। यहाँ पर Gravitational potential energy की वैल्यू ज़ीरो होगी इस रेफरेंस लेवल पे। अब एम टू अपवर्ड डायरेक्शन में गया है तो एम एम टू ने क्या किया है, Gravitational potential energy gain की है, और एम वन डाउनवर्ड डायरेक्शन में आया है तो इसने Gravitational potential energy lose की है। ये नेगेटिव में लिखी जाएगी, इसकी Gravitational potential energy positive में लिखी जाएगी। और दोनों ने दोनों सेम स्पीड से आगे बढ़ रहे हैं, जितनी स्पीड से ये नीचे की तरफ जाएगा उतनी ही स्पीड से एम टू भी आगे बढ़ेगा। तो इसका मतलब इसकी स्पीड अगर मैं v लिखता हूँ तो इसकी भी स्पीड मुझे कितनी लिखनी पड़ेगी, v। तो दोनों के पास काइनेटिक एनर्जी होगी। तो इक्वेशन क्या लिखी जाएगी, इक्वेशन ये लिखी जा सकती है कि decrease in gravitational potential energy of M one, ये जो डिक्रीज हुई है Gravitational potential energy, ये गेन कहाँ पर हुई, तो कंजर्वेशन के अकॉर्डिंग कुछ गेन यहाँ पर हुआ है ग्रेविटेशनल एम टू का, Gravitational potential energy gain, और बाकी काइनेटिक एनर्जी एम टू की और काइनेटिक एनर्जी एम वन की, ऐसी इक्वेशन लिखी जाएगी। उससे पहले हम क्या देख सकते हैं, उससे पहले हम ये देख सकते हैं कि ये जो लेंथ है जितना ये मूव किया है ये कितना लिखा जाएगा, आर थीटा, है ना। एम टू जितना मूव किया आर थीटा लेंथ आगे बढ़ी है, इसका मतलब एच एच जो होगा ना, एच क्या होगा, ये एच हो जाएगा आर थीटा। एक बात तो ये क्लियर होगी।
एम टू ने वर्टिकल डिस्टेंस कितना गेन किया है वो भी देखना पड़ेगा। ये उसने वाई वर्टिकल डिस्टेंस गेन किया है और वाई की वैल्यू कितनी होगी, आर साइन ऑफ थीटा, ये वाई की वैल्यू होगी। ठीक, चलिए इक्वेशन लिखते हैं। इक्वेशन क्या लिखी जाएगी कि loss in gravitational potential energy of M one equals to gain कहाँ हुआ, gain in gravitational potential energy of M two plus kinetic energy of M one plus kinetic energy of M two, ऐसे। अब हमें वैल्यूज़ पुट करनी है। वैल्यूज़ चलो पुट करेंगे तो हमें क्या दिखेगा कि लॉस कितना हुआ है, तो वो किस में, एम वन में, तो एम वन लिखा जाएगा जी, एच की वैल्यू है आर थीटा, वो लिख दी गई। गेन कितना हुआ, M two G Y, Y की वैल्यू है आर साइन थीटा, वो लिख दिया गया। Kinetic energy one by two M one V square, one by two M two V square. हमें वेलोसिटी कैलकुलेट करना है, we calculate करना है, कितनी स्पीड से ये नीचे की तरफ आएगा। चलिए इस इक्वेशन को जब मैं सॉल्व करता हूँ तो देखो कुछ टर्म कोई कैंसिल हो रही है, ये आ जाएगा M one G R theta negative M two G R sine theta, ऐसे multiply by two equals to M one plus M two speed square, इस तरह से। अब आर जी कॉमन आ सकते हैं और आर जी मैंने कॉमन लिख लिया, ये आएगा M one theta negative M two sine theta, इस तरह से टू भी आ गया, divided by M one plus M two, और ये सारा रूट में चला जाएगा, सारा का सारा रूट में चला जाएगा, तो ये वेलोसिटी आ जाएगी आपके पास, या स्पीड आ जाएगी। This is our required answer, ये हमारे पास रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा इस numerical का। क्लियर होगी बात सबको? ठीक है, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Next example, example number two, example two. देखो एग्जाम्पल टू क्या कहता है। एग्जाम्पल टू में हमारे पास इस तरह का सेटअप है कि एक हमारे पास रॉड है और रॉड के साथ इस तरह से एक क्लैंप है और ये एक पुली से पास कर रहा है, इस तरह से एक पुली से पास कर रहा है, और दूसरी तरफ क्या है, एक स्मॉल एम मास का, और इसमें ये जो लेंथ है ये ए दे रखी है ऐसे, और ये क्लैंप ग्राउंड पे फिक्स्ड है। ठीक, तो दो मासेस हो गए हमारे पास, एक तो ये मासेस कैपिटल एम और स्मॉल एम हो गए, passes over a smooth pulley, तो ये होगी स्मूथ पुली जो है स्मूथ है। अब जो कैपिटल एम है वो वर्टिकली डाउनवर्ड आएगा रिजिड बार पे, है ना, जैसे इसको रिलीज करेंगे तो वर्टिकली डाउनवर्ड आएगा। तो कहता है find the maximum distance raised by body M। सब स्मूथ है, ये भी स्मूथ है ऐसे। तो क्या कहता है, find the maximum distance raised by body M, ये कह रहा है कितना ऊपर जाएगा। अब देखो मान लो कि ये कहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया, सॉरी मैक्सिमम पूछा है तो हम मैक्सिमम ऊपर लेके कितना जा सकते हैं, यहाँ पर आ गया, इतना राइज कर गया, है ना, इतना राइज करके लेट से ये वाई है, तो जब इतना राइज कर जाएगा तो क्लैंप यहाँ कहीं आ जाएगा, यहाँ पर, और इस तरह से डायग्राम बनेगी ऐसी। अब ये सिचुएशन होगी ब्लू वाली, है ना, कि अब क्लैंप यहाँ पर आ गया है और स्मॉल मास यहाँ पर आ गया है, ठीक। अब ये जो लेंथ है ये कितनी हो सकती है, कितना लेंथ, थ्रेड कितना आगे बढ़ा, वाई थ्रेड आगे बढ़ा, ऑलरेडी यहाँ कितना था, ए था, तो सारी की सारी अब थ्रेड यही है, तो ये कितनी होनी चाहिए, पहले कितनी थी, ए प्लस वाई, क्या था फिर से बता रहा हूँ, ए ये था और वाई ये थी, तो इसका मतलब ये सारी की सारी थ्रेड अब कितनी होगी, ए प्लस वाई होगी, ठीक। तो ये लिखा जा सकता है, ये होगा ए प्लस वाई, ये होगी सारी की सारी थ्रेड। डिक्रीज कितना हुआ, लेट से ये यहाँ से वाई डैश नीचे की तरफ आया है। अब ये वाई डैश नीचे की तरफ आया है तो यहाँ पर देखो अगेन Gravitational potential energy जो क्लैम्प की है, जो कैपिटल एम है, उसकी तो डिक्रीज हुई है, और गेन किसकी हुई है, स्मॉल एम की, है ना, उसने Gravitational potential energy गेन की है। तो यही इक्वेशन लिखी जाएगी। तो क्या लिखेंगे, loss in gravitational potential energy, किसने लॉस किया, एम ने, और गेन किसने किया, gain in gravitational potential energy small m, ऐसे। चलिए इक्वेशन क्या बैठेगी, एम जी वाई डैश, ऐसे आ जाएगा।
equals to, अब हमें y dash देखना पड़ेगा कितना होगा, और गेन कितना हुआ है, ये हुआ एम जी वाई इतना। अब हमें रिलेशन निकालना पड़ेगा इनमें से कि कौन कितनी वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। अगर हम देखें एक ट्रायंगल से, ये वाले ट्रायंगल से देखें तो यहाँ से हम y dash की वैल्यू को लिखा लिखा जा सकता है ना, ये राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा, है ना। ये हो गया हाइपोटेन्यूज, ये परपेंडिकुलर और ये बेस। तो y dash क्या लिखेंगे, this much square minus this much square. तो y dash क्या लिखा जाएगा, y dash comes out to be under root of a plus y whole square minus a square, ऐसा लिखा जाएगा ना। तो ये हमारे पास हो जाएगा m g y equals to m g y dash which is equals to a plus y whole square minus a square, ऐसा। अब इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ से हमें y का कैलकुलेशन करना है। इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड, है ना। तो कर देते हैं स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। जैसे स्क्वायर बोथ साइड करेंगे ये आ जाएगा m square g square y square equals to m square g square and a plus y square minus a square, इस तरह से। So it comes out to be m square g square y square equals to capital M square g square. Then ये ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ये आएगा two a b plus y square, ये टर्म बचेगी, ठीक। अब आप देखोगे जी स्क्वायर से जी स्क्वायर कैंसिल हो रहा है, ये जी स्क्वायर से जी स्क्वायर कैंसिल हो रहा है ना, तो ये मल्टीप्लिकेशन में होगा यहाँ पर, okay g square, g square से जी स्क्वायर कैंसिल हो गया, ये मल्टीप्लिकेशन में था। अब एक क्या बचा, m square y square, m square y square equals to m square, then two a y plus y square, two a y plus y square, ये इक्वेशन बची है। हमें y का कैलकुलेशन करना है। अगेन आप देखोगे एक y, ये y और एक y cancel हो गया, तो हमारे पास जो रिजल्ट आया है that is m square y equals to m square two a plus m square y, ऐसा रिजल्ट आया है।
So small m y minus capital M y equals to capital M square two a, ऐसे लिखा जा सकता है। Y को ले लें common, m square minus m square equals to m square two a, ऐसा लिखा गया। अब y की कैलकुलेशन क्या होगी, y हो जाएगा two a m square divided by m square minus m square, ऐसा लिखा जा सकता है। या फिर आप चाहो तो इसको ऐसा भी लिख सकते हो, two a divided by small m square divided by capital M square minus one. तो ये कैलकुलेशन जो होगा ये y का कैलकुलेशन हो जाएगा, which is our required answer. Clear हो गई ये सबको numerical. चलिए थर्ड numerical देखते हैं। Example third, example third example third क्या कहता है कि हमारे पास एक सिचुएशन है, ये ऐसा है और इसके साथ एक स्प्रिंग है और एक हमारे पास रॉड है, ये रॉड है ना, स्मूथ रॉड पे क्या है, एक रिंग है, ऐसे इस तरह से एक रिंग है। तो ये रिंग क्या है कि इसका मास है m और यहाँ पे जो स्प्रिंग एंगल बना रहा है that is thirty seven degree. This length L naught equals to four metre and this height gained equals to three metre. ये सिचुएशन है। आपको रिंग का मास दिया गया है टेन के जी और ये स्मूथ रॉड है, मतलब फ्रिक्शन नहीं है कहीं भी। के का वैल्यू स्प्रिंग का दिया गया है four hundred newton per metre, ठीक। The relaxed length of spring is four metre, relaxed length of spring four metre है, ये भी आपको गिवन है। देखो रिंग को क्या किया गया है, डिस्प्लेस किया गया है थ्री मीटर। रिंग को थ्री मीटर डिस्प्लेस करके रिलीज कर दिया गया। तो आपसे पूछा गया find the velocity of the ring when spring become horizontal, है ना। The ring is displaced by three metre as shown and released. Find velocity of ring when spring become becomes horizontal, ऐसे when spring becomes horizontal, ये सिचुएशन है। अब देखो हुआ क्या है यहाँ पर कि ऑलरेडी स्प्रिंग जो है स्ट्रेच्ड है, है ना, स्प्रिंग क्या है, ऑलरेडी स्ट्रेच्ड है। इसका मतलब स्प्रिंग के पास कौन सी एनर्जी है, स्प्रिंग के पास पोटेंशियल एनर्जी है, और कितनी होगी, हाफ के एक्स स्क्वायर। एक्स की वैल्यू कितनी होगी, अब आप अगर ज्योमेट्री देखें यहाँ पर, ये था फोर, ठीक, ये है फाइव, ये फाइव, ओ सॉरी ये है थ्री, ये फोर है, तो ये जो हॉरिजॉन्टल होगा ये कितना होगा फिर ना, ऑब्वियसली ये फाइव होगा, है ना, तो ये तो ये तो हो गया फाइव मीटर। लेकिन स्प्रिंग की ऑलरेडी जो स्टैंडर्ड लेंथ है वो कितनी है, फोर मीटर है, लेकिन स्ट्रेच होने के बाद स्प्रिंग हो गया फाइव मीटर। इसका मतलब इसमें एलोंगेशन कितना आ गया है, तो स्प्रिंग में जो एलोंगेशन आ गया है वो है वन मीटर का। तो मैंने ऐसे लिख दिया, तो ये हो गया टू हंड्रेड जूल। ये है स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी ऑलरेडी जो है। और और क्या है इसके पास, रिंग के पास है Gravitational potential energy. अगर मैं इसको रेफरेंस लेवल लेता हूँ, ये मैं इसको रेफरेंस लेवल लेता हूँ, तो ये थ्री मीटर हाइट पे है रिंग, तो gravitational potential energy of ring वो कितनी होगी, एम जी एच। एम की वैल्यू कितनी है टेन, जी की वैल्यू भी टेन, और एच कितना है थ्री, इतना आ गया। तो ये जब ये रिंग जो है हमारे पास, जब रिंग वापस यहाँ पर आ जाएगी, है ना, रिंग यहाँ पर आ जाएगी और स्प्रिंग ऐसा हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा, तो रिंग के पास यहाँ पर एक स्पीड होगी, वो स्पीड हमें कैलकुलेट करनी है, ये रिंग की स्पीड कितनी होगी। तो ये स्पीड, ये काइनेटिक एनर्जी रिंग के पास कहाँ से आई है कि पोटेंशियल एनर्जी स्प्रिंग का जो था वो भी लॉस हो गया और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी रिंग वो भी लॉस हो गया। सो हम लिखेंगे loss in gravitational potential energy of ring, क्योंकि रेफरेंस लेवल पे आ गया, plus loss in spring potential energy, क्योंकि स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ पे आ गया, कोई भी एक्सटेंशन नहीं होगा। तो ये दोनों एनर्जी लॉस होके किस में कन्वर्ट हो गई, काइनेटिक एनर्जी में, one by two m v square इसमें कन्वर्ट हो गई। तो ये तो आया थ्री हंड्रेड, ये आया टू हंड्रेड और ये आया वन बाई टू, मास तो था ten into velocity square. So it is five hundred equals to five v square, so v square equals to hundred joule and v is equal to ten, sorry uh, this is not joule, This is metre per second. तो ये आंसर आपके पास आ जाएगा final. So this is our final answer. I hope कि आपको ये तीनों एग्जाम्पल्स क्लियर हो गए होंगे। आसान थे, देखने में मुश्किल लगते हैं, फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट कर रहे हो, डेफिनेटली आपको ये सीखनी ही चाहिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Wish you all the best, bye bye.